भासकर और उसका कजन जनार्दन अरुनाचल प्रदेश के एक छोटे से शहर में जाते हैं। उनका काम फॉरेस्ट को काट कर वहां एक रोड बनवाना था। वहां पहुँचकर वे दो लोकल युवकों जोमिन और पैंडा से दोस्ती कर लेते हैं, जो उन्हें वहां का एरिया दिखते हैं। एक दिन भासकर जंगल में घूम रहा था। तभी एक वुल्फ उसका पीछा करता है और उसे बट्स पर काट लेता है। जोमिन और जनार्दन भासकर को जल्दी से डॉक्टर अनिका के पास ले जाते हैं, जो एक वैट थी। अनिका बाइट के निशान को दे दिखती है और भासकर को एक इंजेक्शन देती है जिससे उसका दर्द कम हो जाता है। अगले दिन भासकर को अपने अंदर कुछ चेंज़स महसूस होती है। उसकी सूंगने और सुनने की शक्ती बेहत ज्यादा बियाश जाती है। इसी दौरान वहां के लोकल लोग उनके प्रोजेक्ट का विरोध करते हैं। वे जंगल को काटने के खिलाफ थे। लेकिन भासकर वहां के युवाओं को डिवलपमेंट और जौब जादी के बारे में बताता है। और उन्हें अपनी साइड कर लेता है। वे प्रोजेक्ट के लिए मान जाते हैं। लेकिन अगले जुच बताता है कि यह एक भेश बदलने वाले नर भेड़िये का काम है। लेकिन कोई भी उसकी बात पर यकीन नहीं करता। उधर भासकर का बरताव दिन अव दिन बिगड़ता जा रहा था। जनार्दन को शक होता है कि कहीं भासकर ही तो नर भेड़िया नहीं ता। वह भी accept कर लेता है कि कुछ दिनों से वह रात में एक werewolf में बदल जाता है। उस दौरान वह क्या करता है? उसे कोई होश नहीं रहता। सब लोग कहते हैं कि भासकर को रात में एक गुप्त जगह ले जाकर बंद कर दिया करेंगे। ताकि वह किसी को मार ना सके। वे उसे ले जा सुन लेता है। वह भासकर को पकड़े डिराय लेता है। वह उसे लोगों के सामने ले जाना चाहता था ताकि उसकी सचाई सब को बता सके। लेकिन तभी वही भेड़िया जिसने भासकर को काटा था, वहां आ जाता है। और पुलिस वाले को मार देता है। इससे भासकर औ अपनी वेरवॉल्फ बनने वाले कंडिशन से छुटकारा पाना चाहता था। चोमिन उसे एक बूढे हकीम के पास ले जाता है। वह हकीम उन्हें बताता है कि इस से छुटकारा पाने का एक ही रास्ता है। भासकर को फिर से खुद को उस वुल्फ से बट्स पर बाइट करव पूरा चान निकलने पर भेड्या वहां आ जाता है। लेकिन वे देखते हैं वो कोई और नहीं बलकि डॉक्टर आने का थी। वह उन्हें बताती है कि 100 साल पहले उसे भी एक भेड्या ने काटा था। तब से वह वेरवॉल्फ बन गई और इस जंगल को प्रोटेक्ट करने लगी। शुरू में वह भासकर को मारना चाहती थी लेकिन उसके अंदर की अच्छाई को देखकर उसे जिन्दा चोट डॉच दिया था। वह भासकर से कहती है कि जंगल को न काटे। इससे धरती विनाश की ओर जा रही है और जंगल के कटने से लाखों पशू पक्षियों के घर तबाह हो जाते हैं। तभी पुलिस फैनर्स वहां आ जाती है और अनिका पर गोलियां चला देती है। भासकर भी वेरवल्फ में बदल जाता है और सब पुलिस वालों को जखमी करके भगा देता है। लेकिन अनिका को गोलियां लग गई थी वह एक पहाड से गिर ज हो जाती है। इससे भासकर बहुत दुखी हो जाता है। वह फैसला करता है कि रोड जंगल के बाहर बनाएगा और पेढ़ों को नहीं काटेगा। समावत। तो दोस्तों यह थी भेदिया फिल्म की पूरी कहानी भेदिया फिल्म स्टोरी उम्मीद है आपको पसंद आई हुआ हुआ है।